Hello learners, this is Anjali और स्वागत है आपका मेरे चैनल Learn With Anjali में। इससे पिछली वीडियो में हमने बात की थी ecological interactions के बारे में, जिसमें हमने देखा था इकोलॉजिकल इंटरेक्शन क्या होता है और intraspecific, interspecific interaction, harmonious interaction, inharmonious interaction. और उसमें हमने एक टेबल भी देखी थी जिसमें कि हमने छः ecological interactions पढ़े थे कि क्या-क्या पॉसिबल इंटरेक्शंस हो सकते हैं नेचर में, ठीक है। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो मैं ऊपर आई बटन पे पिन कर दूंगी, तो प्लीज़ उस वीडियो को देख लीजिए एक बार। आज हम बात करते हैं ecological interactions की, जिसमें हम बात करेंगे positive ecological interaction. Positive ecological interaction यानी Harmonious Ecological Interaction की जब हम बात करते हैं तो सबसे पहले हम बात करेंगे inter, intraspecific ecological interaction. Intraspecific का मतलब है कि ऐसा इकोलॉजिकल इंटरेक्शन जो कि पॉजिटिव तो है, हारमोनियस तो है, लेकिन विद इन स्पीसीज है, यानी कि एक ही स्पीसीज के बीच में है, जो, जो ऑर्गेनिज्म है वो एक ही स्पीसीज के हैं। तो इसमें सबसे पहले हम बात करेंगे Colonies की। सबसे पहले हम बात करेंगे Colonies की। If you talk about colonies, तो Colonies में, अ, अगर हम देखें तो Colonies में क्या होता है कि एक ही टाइप के, एक ही स्पीसीज़ के इंडिविजुअल्स होते हैं और they form functional integrated aggregate, यानी कि वो सब साथ में रहते हैं, एग्रीगेट फॉर्म करके रहते हैं और they behave like a one single unit, they behave like a one single unit. जैसे कि कोरल रीफ, कोरल रीफ में क्या होता है, जैसे कि सपोज करो ये कोरल रीफ है, तो ये पूरा का पूरा कोरल रीफ है, ठीक है ना। तो कोरल रीफ में अगर हम देखें तो हाँ, हम, हम देखेंगे कि पूरा का पूरा एक कोरल रीफ है, it behave like a one single unit, लेकिन ये हमें दिख ऐसा रहा है, लेकिन ये छोटे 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 एनिमल से मिलके बना है जिन्हें बोलते हैं हम पॉलिप्स, कोरल पॉलिप्स, ठीक है ना। तो ये छोटे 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 कोरल पॉलिप्स एनिमल से मिलके बना है और ये साथ मिलके एक सिंगल यूनिट बनाते हैं and they behave like a one single unit, जिसको हम बोलते हैं कोरल रीफ, ठीक है ना। तो इसलिए इन जब हम कोरल रीफ की बात करते हैं तो बोलते हैं Colonies की, हम Colonies की बात करते हैं, हम बोलते हैं कि वो Colonies में रहते हैं क्योंकि वो एक सिंगल यूनिट की तरह बिहेव करते हैं, एक एग्रीगेट की तरह बिहेव करते हैं, ठीक है। अब क्योंकि हमने एक ही स्पीसीज़ की बात की जो कि हमारा कोरल, ठीक है, तो इसलिए जब हम कोरल की बात कर रहे हैं तो इसीलिए हमने यहाँ पे बात की इंट्रा स्पेसिफिक, क्योंकि एक ही स्पीसीज इन्वॉल्व है, कोई दूसरी स्पीसीज है ही नहीं, तो इसलिए इंट्रा स्पेसिफिक। और क्योंकि यहाँ पे सब लोग साथ मिलके रहते हैं, कोई किसी को हार्म नहीं कर रहा है, तो इसलिए हारमोनियस, ठीक है ना। तो इस पूरी वीडियो में हम हारमोनियस इंटरेक्शन को ही देखेंगे, यानी पॉजिटिव इंटरेक्शन को ही देखेंगे। तो डोंट गेट कंफ्यूज, कुछ भी नेगेटिव इंटरेक्शन की हम बात नहीं कर रहे हैं, हम पॉजिटिव इंटरेक्शन की बात कर रहे हैं। पहले हम इंट्रास्पेसिफिक की बात करेंगे, यानी कि ऐसे इंडिविजुअल्स की बात करेंगे जो कि एक ही स्पीसीज के हैं, जैसे कि हमने कोरल की बात की, ठीक है ना।
तो सबसे पहले हमने Colonies देख लिया। अब हम बात करते हैं Societies की, कि Societies किस तरीके से या Societies में किस, किस, किस तरीके के एनिमल आते हैं। जब हम Societies की बात करते हैं तो इसमें जो इंटरेक्शन होता है यहाँ पे लेबर डिवीजन होता है, यानी कि एक ही स्पीसीज़ के इंडिविजुअल्स होंगे, ठीक है ना, यानी कि Intraspecific Ecological Interactions होगा और स्पीसीज़ के बीच में जो है लेबर डिवीजन होगा, यानी कि काम बटे हुए होंगे, ठीक है। जैसे कि सपोज करो बी हाइव्स में होता है, मधुमक्खियों के छत्ते में होता है। If you talk about bee, तो अगर हम बात करें तो यहाँ पे सपोज करो ये देखो, पहली है हमारी क्वीन बी, दूसरी हमारे ड्रोन्स और तीसरे हमारे वर्कर बी। तो क्वीन बी का क्या काम होता है, I am sure आपको पता होगा शायद। क्वीन बी क्या करती है, एग ले करती है, अंडे देती है, ठीक है ना। जब हम ड्रोन की बात करते हैं, ड्रोन क्या करते हैं, ये क्वीन बी को फर्टिलाइज करने का काम करते हैं। वर्कर बी की हम बात करें तो वर्कर बी क्या करती हैं, ये फूड प्रोवाइड करती हैं जो लार्वा यानी कि जो छोटे ऑफस्प्रिंग होते हैं ना बी के, उनको, और नेस्ट को प्रोटेक्ट करती हैं, लार्वा को प्रोटेक्ट करती है, लार्वा को फीड करती हैं। तो ये सब काम वर्कर बी करती हैं। तो देखा आपने किस तरीके से जो है, अगर हम देखें तो, अम, बी में जो है लेबर डिवीजन होता है, इनके काम बटे हुए होते हैं, यानी कि, अम, अगर हम बात करें अलग-अलग जो अलग-अलग जो बी में अलग-अलग क्वीन हो गया, ड्रोन हो गया, वर्कर हो गया, इन सब के अलग-अलग काम है, तो एक तरीके से लेबर डिवीजन होता है, यानी कि अलग-अलग काम बटे हुए होते हैं, ठीक है। तो इसलिए अगर इस तरीके का हमारा इंटरेक्शन होता है, पॉजिटिव Ecological Interactions इस तरीके का, तो, अ, उनको हम बोलते हैं Societies, ठीक है। जैसे कि हम बोलते हैं ह्यूमंस का, अगर हम देखें तो ह्यूमन को भी हम Societies बोलते हैं ना, Societies में रहते हैं, क्योंकि पहले जब हमारे काम बटे हुए होते तो काम के, अ, बिहाफ पे हमारे अलग-अलग वर्ग होते थे, जैसे ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र। तो हमारी जो हमारा लेबर डिवीजन होता था काम के बिहाफ पे, ठीक है ना। तो अगर हम ह्यूमंस की बात करें तो हम बोलते थे कि हम Societies में रहते हैं क्योंकि हमारा लेबर डिवीजन होता था। तो देखा आपने Colonies में क्या होता है, Colonies में जो है वो फंक्शनल इंटीग्रेटेड एग्रीगेट फॉर्म करते हैं, यानी कि सब एनिमल्स साथ मिलके रहते हैं और they behave like a one single unit. लेकिन Societies में क्या होता है, Societies में वो उनका जो ऑर्गेनिज्म होते हैं या जो एक स्पीसीज के इंडिविजुअल्स होते हैं उनके अलग-अलग काम बटे हुए होते हैं, लेबर डिवीजन होता है Societies में, ठीक है। तो ये तो बात की हमने Harmonious Ecological Interactions की, हार्मोनियस में हमने बात की इंट्रा स्पेसिफिक की, यानी कि जो सेम स्पीसीज के बीच में होता है। अब हम बात कर लेते हैं इंटर स्पेसिफिक की। इंटर स्पेसिफिक की जब हम बात करते हैं तो इंटर स्पेसिफिक का मतलब है कि जहाँ पे हमारी दो स्पीसीज इन्वॉल्व हो, दो स्पी-, दो अलग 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 स्पीसीज इन्वॉल्व हो, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं Protocooperation की। If you talk about protocooperation, तो Protocooperation में दो डिफरेंट, अम, हमारी स्पीसीज होंगी, वो दो ecology, दोनों स्पीसीज इंटरेक्ट करेंगे, या दोनों स्पीसीज का इंटरेक्शन कैसा होगा कि दोनों स्पीसीज को एक दूसरे से क्या होगा, बेनिफिट होगा, लाभ होगा। पहली स्पीसीज दूसरी को, दूसरी स्पीसीज पहली को बेनिफिट प्रोवाइड करेगी, जो कि हमारा हार्मोनियस या पॉजिटिव Ecological Interactions में होता ही है। लेकिन इसमें ध्यान देने वाली बात क्या है कि which is not obligatory for the survival. लेकिन साथ रहना उनके सर्वाइवल के लिए ज़रूरी नहीं है। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि वो दोनों स्पीसीज़ साथ रहेंगी तो ही वो सर्वाइव कर पाएंगी, अगर वो अलग-अलग हो जाती है तो वो सर्वाइव नहीं कर पाएंगी, ऐसा ज़रूरी नहीं है, ठीक है। ऑब्लिगेटरी का मतलब होता है compulsory, which is not obligatory, compulsory नहीं है उनके सर्वाइवल के लिए। हम इसको एक एग्जाम्पल से देख लेते हैं तो आपको और भी अच्छे से समझ आएगा। जैसे सपोज करो जो कैटल ईग्रेट है, यानी कि जो, अम, एक बर्ड है और ये सपोज करो एक कैटल है, ठीक है ना। तो ये बर्ड जो है इस कैटल की, ये सपोज करो एक स्पीसीज होगी पहली स्पीसीज, और ये बर्ड दूसरी स्पीसीज होगी, तो दोनों अलग-अलग स्पीसीज हैं, तो इसलिए हमने इस इंटरेक्शन को बोला इंटर स्पेसिफिक, ठीक है ना, जो दो अलग-अलग स्पीसीज के बीच में होता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि ये जो एनिमल है और ये सेकंड स्पीसीज जो बर्ड है, बर्ड इसकी बॉडी से क्या खाती है, एक्टोपैरासाइट या इंसेक्ट वगैरह जो इसकी बॉडी पे प्रेजेंट होते हैं वो खाती है, ठीक है ना। और जो ये एनिमल है, एनिमल इसको क्या प्रोवाइड कर रहा है, इसको, अम, एक तरीके से इंसेक्ट या एक्टोपैरासाइट प्रोवाइड कर रहा है। तो अगर हम देखें तो एनिमल को क्या हो रहा है, एनिमल को कैसे फ़ायदा हो रहा है बर्ड से, इसकी बॉडी से ये, अ, एक्टोपैरासाइट खा रही है तो इसकी बॉडी फ्री फ्रॉम पैरासाइट्स हो रही है, इसकी बॉडी से पैरासाइट्स हट रहे हैं, ठीक है ना, तो ये क्लीन हो रहा है एक तरीके से। अगर हम देखें बर्ड को क्या बेनिफिट हो रहा है एनिमल से, तो बर्ड को जो है एक्टोपैरासाइट या इंसेक्ट्स मिल रहे हैं, तो इसलिए उसकी जो फीडिंग नीड्स हैं, उसके जो, अम, फू-, फूड वाली जो नीड्स हैं, खा मतलब उसकी जो भूख है वो मिट रही है, ठीक है ना। तो दोनों को जो है एक दूसरे से फ़ायदा मिल रहा है। लेकिन क्या इनका साथ रहना ज़रूरी है? अगर ये साथ नहीं रहेंगे तो क्या ये सर्वाइव नहीं कर पाएंगे? नहीं, ऐसा ज़रूरी नहीं है। क्योंकि देखो ये जो बर्ड है इसको एक्टोपैरासाइट या इसको इंसेक्ट तो कहीं और से भी मिल जाएगा, ग्रास से भी मिल जाएगा, ठीक है ना। और अगर हम बात करें, अम, एनिमल की, तो एनिमल की बॉडी तो क्लीन कैसे भी हो सकती है, यानी कि ये अपनी बॉडी को जो है रब करके इस ग्रास पे अगर रब करे तो भी इसके एक्टोपैरासाइट क्लीन हो सकते हैं, क्योंकि वो तो बॉडी के बाहर ही है ना पैरासाइट्स, ठीक है। या ये लिक करके अपनी बॉडी को क्लीन कर सकता है, या तो ये अपनी टेल से अपनी बॉडी को क्लीन कर सकता है। तो कहने का मेरा मतलब ये है कि ये दोनों एक दूसरे के साथ रहते हैं, इन दोनों को एक दूसरे से फ़ायदा होता है, लेकिन इनके सर्वाइवल के लिए साथ रहना ज़रूरी नहीं है। ये अपनी नीड्स को कहीं और से भी सेटिस्फाई कर सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए इस टाइप के रिलेशनशिप को जहाँ पे साथ रहना सर्वाइवल के लिए ज़रूरी नहीं है, लेकिन दोनों को एक दूसरे से फ़ायदा हो रहा है, ऐसे रिलेशनशिप को हम बोलते हैं क्या, Protocooperation, ठीक है। If we talk about second type of relationship that is mutualism. Mutualism बिल्कुल उल्टा है Protocooperation का। Mutualism में क्या होता है कि एक ऐसा ecological interaction है जो दो अलग-अलग स्पीसीज के बीच में होता है, यानी कि इंट्रा इंटर स्पेसिफिक है, ठीक है। और यहाँ पे क्या होता है कि दोनों स्पीसीज एक दूसरे को फ़ायदा पहुँचाती हैं, which is obligatory for their survival, यानी कि जो दो स्पीसीज साथ रहेंगी वो उनके सर्वाइवल के लिए ज़रूरी है, एक दूसरे के बिना उनका काम नहीं चलेगा, वो सर्वाइव नहीं कर पाएंगी, ठीक है। इसको भी हम एक एग्जाम्पल से समझ लेते हैं।
जैसे कि सपोज करो आपने देखा होगा काउ, बुफेलो, इन सबको हम रूमिनेंट्स बोलते हैं। रूमिनेंट्स वो एनिमल होते हैं जो जुगाली करते हैं, ठीक है। तो क्या करते हैं वो काफ़ी टाइम तक अपने ग्रास को ऐसे या जो भी वो फीड करते हैं उसको जुगालते रहते हैं। तो उनके स्टमक में क्या होता है, उनके स्टमक में कुछ माइक्रोब्स पाए जाते हैं जिनको हम रूमेंस बोलते हैं, जैसे कि बैक्टीरिया, आर्किया, प्रोटोजोआ, फंजाई। तो ये रूमेंस क्या करते हैं, रूमिनेंट्स की बॉडी के अंदर, स्टमक के अंदर जो प्लांट मटेरियल वो खाते हैं उसमें जो टफ सेल्यूलोज होता है उसको डाइजेस्ट करते हैं और उससे अपना एनर्जी डिराइव करते हैं, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पे दोनों को फ़ायदा पहुँच रहा है एक दूसरे से, यानी कि रूमेंस को जो है रूमिनेंट्स की बॉडी से जब वो सेल्यूलोज को डाइजेस्ट करते हैं तो उनको एनर्जी मिलती है, तो उनको एक तरीके से रहने के लिए भी जगह मिल रही है और एनर्जी भी मिल रही है। तो इस तरीके से रूमेंस को रूमिनेंट्स के रूमिनेंट्स से क्या हुआ फ़ायदा। और रूमिनेंट्स को किस तरीके से फ़ायदा हो रहा है रूमन से या माइक्रोब से क्या हो रहा है, उनकी बॉडी में जो सेल्यूलोज है जो कि वो खुद डाइजेस्ट नहीं करा कर सकते, रूमेंस डाइजेस्ट कर रहे हैं, तो इसलिए उनका डाइजेशन अच्छे से हो रहा है, तो उनकी बॉडी को जो है न्यूट्रिएंट्स मिल रहे हैं। तो हुआ ना दोनों को एक दूसरे से फ़ायदा, ठीक है ना। तो क्या इनकी नीड्स कहीं और से भी सेटिस्फाई हो सकती हैं? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। मतलब अगर ह्यूमंस बाहर रहते हैं या किसी अदर इन्वायरमेंट में रहते हैं तो वो सर्वाइव नहीं कर पाएंगे, क्योंकि वो जो रूमिनेंट एनिमल है उन्हीं की बॉडी के अंदर ही रहते हैं, ठीक है ना। और अगर उनकी बॉडी के अंदर नहीं रहेंगे वो तो सर्वाइव नहीं कर पाएंगे, क्योंकि उनकी जो नीड्स है उनकी बॉडी के अंदर से ही पूरी होती हैं। सेल्यूलोज को जब वो डाइजेस्ट करते हैं तब ही वो एनर्जी ड्राइव करते हैं। तो एक तरीके से ह्यूमन्स का या माइक्रोब्स का इनके रूमिनेंट्स के साथ रहना, उनके स्टमक में रहना ज़रूरी है अपने आप को सर्वाइव कराने के लिए, ठीक है। और उसी तरीके से जो रूमिनेंट्स है, रूमिनेंट्स के बॉडी में माइक्रोब्स को होना ज़रूरी है, क्योंकि वो सेलुलोज को डाइजेस्ट करते हैं या सेलुलोज को ब्रेक डाउन करते हैं, तभी रूमिनेंट्स को क्या मिलता है, एनर्जी मिलती है। तो अगर वो उनकी बॉडी में नहीं रहेंगे तो रूमिनेंट्स को एनर्जी नहीं मिलेंगी या रूमिनेंट्स को न्यूट्रिशन नहीं मिलेगा, क्योंकि सेलुलोज डाइजेस्ट नहीं होगा तो न्यूट्रिशन नहीं मिलेगा। तो अल्टीमेटली रूमिनेंट्स या जो हमारे काओ या बुफेलो हैं उनको भी न्यूट्रिशन नहीं मिलेगा तो उनकी भी डेथ हो जाएगी। तो कहने का मेरा मतलब है कि एक दूसरे के साथ रहना दोनों के लिए बेनिफिशियल है और अल्टीमेटली दोनों के लिए ऑब्लिगेटरी है, कंपलसरी है, साथ इनको रहना ही है तभी दोनों सर्वाइव कर पाएंगे, ठीक है। दूसरा एक एग्जाम्पल हम और देख लेते हैं जो कि mutualism का ही है, जैसे कि हमारा <clears throat> लाइकन। लाइकन जो है एक तरीके का सिम्बायोटिक रिलेशनशिप है या म्यूचुअलिस्टिक रिलेशनशिप है, जो कि किससे बनता है, एल्गी प्लस फंजाई, ठीक है ना। यहाँ पे एल्गी प्लस फंजाई को मिला के क्या बनता है, लाइकन बनता है। अब एल्गी और फंजाई का साथ रहना ज़रूरी है एक दूसरे के सर्वाइवल के लिए, क्योंकि जो एल्गी है, एल्गी क्या प्रोवाइड करती है, एल्गी फंजाई को फूड प्रोवाइड करती है, साथ ही साथ फंजाई एल्गी को क्या प्रोवाइड करता है, फंजाई एल्गी को सॉइल से वाटर और न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है और रहने के लिए जगह प्रोवाइड करता है, ठीक है ना। तो ये इसको वाटर और न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है और एल्गी फंजाई को खाना प्रोवाइड करती है, क्योंकि एल्गी के अंदर क्लोरोफिल होता है तो फोटोसिंथेसिस के थ्रू फूड प्रोवाइड करती है। तो एक तरीके से दोनों की नीड सेटिस्फाई हो रही है एक दूसरे से, तो इन दोनों का एक दूसरे के साथ रहना ज़रूरी है, ठीक है ना, सर्वाइवल के लिए एक दूसरे के साथ रहना ज़रूरी है। तो आई होप आपको Protocooperation और mutualism के बीच में जो माइनर सा डिफरेंस है वो समझ आ, समझ आ गया होगा। Protocooperation में क्या है कि ऑब्लिगेटरी नहीं है सर्वाइवल के लिए साथ रहना, जबकि mutualism में क्या है, ऑब्लिगेटरी है, यानी कि कंपलसरी है सर्वाइवल के लिए साथ रहना दो ऑर्गेनिज्म का, ठीक है। अब हम बात करते हैं अगले टाइप के इंटरेक्शन की, जो कि है हमारा commensalism. Commensalism भी एक टाइप का इंटरस्पेसिफिक यानी कि दो अलग-अलग स्पीसीज के बीच में होने वाला इंटरेक्शन है, जिसमें क्या होता है <clears throat> कि, अ, commensalism में एक जो ऑर्गेनिज्म है उसको फ़ायदा होगा, है ना, पहले ऑर्गेनिज्म से, जबकि दूसरा ऑर्गेनिज्म क्या होगा, अनअफेक्टेड यानी कि न्यूट्रल, ना तो उसको फ़ायदा होगा ना तो उसको नुकसान होगा, ठीक है। चलिए हम देख लेते हैं, इसमें एग्जाम्पल है bacteria and other microbes living on the skin without being pathogenic और बेनिफिशियल, ठीक है ना। जैसे कि सपोज करो if you talk about, uh, bacteria, हमारी बॉडी पे कुछ बैक्टीरियाज रहते हैं, हमारी स्किन पे कुछ बैक्टीरियाज रहते हैं और वो हमारे लिए क्या है, पैथोजेनिक नहीं है, यानी कि वो हमें हार्म नहीं पहुँचा रहे हैं, ठीक है ना। और तो अगर वो हमारे, हमें हार्म नहीं पहुंचा रहे हैं, हमारी बॉडी पे वो रहते हैं, तो क्या हुआ है, उससे हमें तो कोई, अ, मतलब फ़र्क नहीं पड़ रहा है, तो एक तरीके से हम क्या है, अनअफेक्टेड हैं। जबकि बैक्टीरिया हमारी बॉडी पे रहते हैं तो उन्हें फ़ायदा पहुंच रहा है। क्या फ़ायदा पहुंच रहा है, एक तरीके से उन्हें रहने के लिए जगह मिल रही है, ठीक है ना। तो बैक्टीरिया को हमारी बॉडी से फ़ायदा पहुँच रहा है क्योंकि उन्हें रहने के लिए जगह मिल रही है, हमारी स्किन पे वो रह रहे हैं, ठीक है ना। जबकि हम क्या है, अनअफेक्टेड हैं, यानी कि ना हमें फ़ायदा पहुँच रहा है ना हमें नुकसान पहुँच रहा है। अगर वो हमारी बॉडी पे नहीं भी रहेंगे तो भी हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ठीक है ना। अगर वो रहते हैं तो भी हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है, क्योंकि वो क्या है, वो पैथोजेनिक नहीं है, यानी कि वो हमें नुकसान नहीं पहुँचा रहे हैं, ठीक है, ना ही हमें फ़ायदा पहुँचा रहे हैं, ठीक है, समझ आया। तो ये एक एग्जाम्पल है हमारा commensalism का। आई होप आपको ये समझ आ गया होगा, ठीक है। <clears throat> तो ये हमने बात की आज पॉजिटिव इकोलॉजिकल इंटरेक्शन की। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे नेगेटिव इकोलॉजिकल इंटरेक्शन की। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मुझे सपोर्ट करें। Thank you.